नमस्कार किसान भाइयों, मेरा नाम है कृष्णा कुमार और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल RANI KRISHI SEVA KENDRA। तो किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे alika insecticide के बारे में, जो ट्रॉपिकल कंपनी बनाती है। यह एक सिस्टमेटिक कीटनाशक है। किसान भाइयों, इस वीडियो में जानेंगे alika का टेक्निकल नाम, यह फसल पर कैसे कार्य करता है, किस किस फसलों में इसका छिड़काव करना चाहिए, किन किन कीटों को नियंत्रित करता है, इसकी मात्रा तथा रिजल्ट टाइम क्या है तथा लास्ट में इसका मूल्य भी जानेंगे। किसान भाइयों, alika insecticide का टेक्निकल नाम thiamethoxam 12.6% plus lambda cyhalothrin 9.5% ZC form में आता है। जेडसी फॉर्मुलेशन एससी और सीएस को मिलाकर बनाया जाता है। alika insecticide में दो टेक्निकल पाया जाता है। पहले हम बात करेंगे thiamethoxam के बारे में। thiamethoxam एक सिस्टमेटिक कीटनाशक है। यह इतना सिस्टमेटिक है कि यह पूरे पौधे को जहरीला बना देता है। इसमें स्टमक एक्शन भी है, जो कि कीटकों के पेट में जाकर कीटकों के नर्वस सिस्टम को अटैक कर उसे पैरालाइज कर कीटकों को मार देता है। बात करते हैं lambda cyhalothrin के बारे में। यह एक कॉन्टैक्ट कीटनाशी है जो कीटों के संपर्क में आते ही कीटकों को मार देता है। alika कीटनाशक को हम किसी भी कॉम्बिनेशन में मिलाकर छिड़काव कर सकते हैं। यह कौन-कौन से कीटों को कंट्रोल करता है? Bollworm, aphids, fruit borer, leaf folder, लाल चींटियाँ, थ्रिप्स, सफ़ेद मक्खी, मिलीबग, इन सब कीटों को बहुत अच्छी तरह से कंट्रोल करता है। इसे हम कौन-कौन से फसलों पर छिड़काव कर सकते हैं? धान, कपास, सोयाबीन, मूंगफली, बैगन, मिर्च, प्याज, फूल गोभी, पत्ता गोभी तथा अन्य सब्जी वर्गीय फसलों में इसका छिड़काव कर सकते हैं। अगर इसकी डोज की बात करें तो 8 से 10 एम एल प्रति 15 लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव कर सकते हैं। किसान भाइयों, अगर इसकी कीमत की बात करें तो 80 एम एल का पैक मार्केट में लगभग 280 से 300 रुपये तक आसानी से मिल जाती है। किसान भाइयों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें।